बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम।
बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन,
अस्सलामुअलैकुम नाजरीन, कैसे हैं आप लोग? उम्मीद है आप सब अच्छे होंगे और खुशहाल होंगे। मैं हूं शिवानी,
मैं हूं कुणाल। Welcome guys हमारे इस चैनल पर जिसका नाम है reaction wala couple.
reaction wala Couple. Guys, आज की वीडियो एच के डी mufti tariq masood channel से है और वीडियो का टॉपिक है खटमल यानी कि बेड बग्स का जनाजा।
जनाजा बहुत ही ज़बरदस्त टॉपिक लेके आए मुफ्ती साहब।
जनाजा तो वैसे हर एक मखलूक का होता है।
जनाजा वो होता है जिसमें पूरी भीड़ होती है, मतलब पूरी भीड़ शान शौकत से उठाकर उसे लेके जाती है, वो that is called जनाजा।
हाँ, पर मैंने देखो शौक से मैंने देखा था चीट एक चींटी या किसी चींटे का जनाजा। भाई वो जो भी हो वो इतनी तसल्ली से उसको उठा कर लेके जाते हैं और पीछे पूरी लाइन में होती हैं उनकी चींटियाँ।
वो रानी होगी शायद, चींटियों की रानी। हाँ वो है जनाजा।
वो होता है ना जनाजा।
हाँ
लेकिन खटमल को <laughs> खटमल का जनाजा भी मेरे ख्याल से चींटियाँ ही लेके जाती हैं।
अरे भाई बहुत बहुत हालत <laughs> बहुत हालत ख़राब कर देते हैं खटमल।
काफ़ी बार देखा मैंने।
अगर बेड पे होना तो आप सो ही नहीं सकते, आपको पूरी बॉडी पे खारिश, ये वो ये वो, मतलब जीना मुश्किल हो जाता है, आपकी रात बर्बाद है अगर खटमल हो अगर।
हम्म
और इसे भगाना भी बड़ी वो फाइट वाली बात है, गद्दे में अगर लग जाए तो मुझसे भगाना।
खटमल जो वो रात को करते हैं ना, ट्री ट्री ट्री, है ना।
खटमल वो नहीं होता जो गद्दों पे लगते हैं, वो वो क्या होते हैं?
गत्तों पे क्या लगते हैं?
गद्दों के ऊपर वो नहीं लगते, वो खटमल ही तो होते हैं, क्या कहते हैं उसको?
नहीं, खटमल तो
बग होते हैं, क्या कहते हैं उनको?
खटमल तो वो या तो वो कॉकरोच टाइप होते हैं।
नहीं, कॉकरोच तो दूसरे होते हैं, छोटे छोटे होते हैं, वो जो बेड पे गद्दों पे लग जाते हैं और अगर आप लेट जाओ तो आपकी बॉडी पे खारिश होना शुरू हो जाती है।
खर्श पता नहीं।
चलो खटमल वही होगा जो मैं सोच रहा हूँ, बाकी आप भी बताना क्या है खटमल।
और मुफ्ती साहब बताएंगे।
तो mufti tariq masood साहब की वीडियो है और H K D mufti tariq masood channel लेके आए हैं ये। आप चाहो तो हमारे चैनल और इनके चैनल दोनों को सब्सक्राइब कर सकते हो। और हमें सब्सक्राइब करते ही नहीं है लोग यार, क्या चक्कर है। मैं देख रहा हूँ फिफ्टी परसेंट, हाँ हमने आज तक किसी वीडियो में मतलब चौदह सौ वीडियो कर लिया, आज तक किसी वीडियो पे बोला ही नहीं कि सब्सक्राइब मतलब क्यों नहीं करते, क्यों नहीं करते।
हम लोग शिकायत नहीं करते कभी। <laughs> हम कभी शिकायत नहीं करते।
चौदह सौ वीडियो कर लिया। और बताऊँ क्या, फिफ्टी परसेंट से ज़्यादा लोग हमें देखते हैं और वो सब्सक्राइब नहीं करते, सिर्फ फोर्टी सिक्स या फोर्टी सेवन।
हम्म हम्म मतलब अन अनसब्सक्राइबर्स लोग ज़्यादा देखते हैं हमें और सब्सक्राइबर्स लोग कम देखते हैं।
बिल्कुल बिल्कुल। तो अगर आपका सब्सक्राइब करने से हमारा एक लाख हो जाएगा और हमें वो बटन मिल जाएगा तो बड़ी बड़ी मेहरबानी, अल्लाह करे कि वो चीज़ जल्दी हो।
<laughs>
तो एक एक लाख का केक तो बनता ही है, तो हमें केक खाने का बड़ा शौक़ है, तो उम्मीद करता हूँ आप जल्दी से एक लाख का केक खिलवाएं हमें।
केक भी कट करेंगे फिर। <laughs> खिलवा दे। हाँ हाँ, बस एक क्लिक ही तो करना है, उसमें क्या जाना है।
तो कुछ नहीं है, क्लिक कर दो, बेल आइकन कर दो और अपने घर वालों का फ़ोन भी लो, एक क्लिक कर दो, ये कर दो कर दो, क्या ही जा रहा है यार, तो कर दो यार।
हम्म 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 बिल्कुल। हम्म
तो Khatmal Ka Janaza mufti tariq masood start करते
इसकी दलील ये है कि ये जो हम कहते हैं ना दिल की जब हर ख्वाहिश पूरी हो, असल में हर ख्वाहिश पूरी हो नहीं सकती।
जब आपको लगता है ना मेरी बीस ख्वाहिशात हैं, ये बीस की बीस पूरी हो गई तो मैं सुकून में आ जाऊंगा, ये आपके अंदर एक टेक्निकल फॉल्ट है, इसलिए आप ये समझ रहे हो। जब आपकी ये बीस ख्वाहिशात पूरी होंगी तो आप समझ रहे होगे कि हर ख्वाहिश पूरी हो जाएगी, लेकिन ये बीस ख्वाहिशात मज़ीद बीस हज़ार ख्वाहिशात के अंडे बच्चे पैदा करके जाएंगी। ये
अंडे
मुतनब्बी ने कहा है, मा क़वा अहदुम मिन्हा लुबानतहु वलंतहा अरबुन इल्ला इला अरबी। इस दुनिया में जब भी किसी की ख्वाहिश पूरी हुई है तो वो ख्वाहिश हज़ारों अंडे बच्चे दे के गई है। वो ये ऐसा ही है जैसे घर में जब खटमल आ गए पाँच छः, आप इस खुशफहमी में होते हो कि टोटल पांच खटमल है मेरे घर में, कल मैं उनको ख़त्म
वो ख्वाहिश, हाँ सही बात है।
उड़ा दूं, उड़ा दूंगा।
कर दूंगा, और मेरे घरों से खटमलों के जनाजे जब उठेंगे तो मेरा घर खटमल लेस हो जाएगा। आज तक कभी ऐसा हुआ है भाई? कभी ऐसा हुआ?
एक मारोगे दस आएंगे।
आप जरा कल जाके उन पांच खटमलों को मारोगे, आपको पता नहीं है कि खटमलों ने आपका कलाम सुन लिया है और इतनी स्पीड से उनने उन्होंने फैमिली प्लानिंग वालों के जज्बात को मजरू किया है कि तुम जितने खटमल मारोगे हर कुर्सी से खटमल निकलेगा। खटमल के साथ ये होता है, एक दफा खटमल घर में घुस जाए, ऐसी की तैसी, मार मार के थक जाओगे, आपका जनाजा उठेगा, खटमल घर से खत्म नहीं होंगे।
नहीं होंगे।
अभी मैं किसी के घर गया तो वहां हमारे एक दोस्त भी मेरे साथ थे, उनको एक खटमल नजर आ गया। अरे भाई वो ऐसा भागे हैं वहां से, हम बिठा रहे हैं बैठ जा, कह रहे हैं नहीं इस घर में खटमल है, कह रहे हैं मैं एक दफा खटमलों से जिहाद कर चुका हूं अपने घर में, कह रहे एक भी चिपक गया ना मेरे घर में दोबारा चला गया, बस कह रहे भाई अजाब है जान। और वाकई ऐसा ही है। हमारे हजरत फरमाया करते थे खटमल छटमल जहां नजर आए जान से मार दो, क्योंकि अगर उसकी शादी हो गई ना आपके घर में खटमल की,
फिर तो प्रोडक्शन
तो बस फिर जो अंडे बच्चे स्पीड से निकलेंगे वो आप
प्रोडक्शन यूनिट। हाँ।
फैक्ट्री बनेगी।
तसव्वुर नहीं कर सकते।
हम्म।
इतनी स्पीड से अंडे बच्चे निकालता है कि आप पागल हो जाओगे, मार मार के थक। आप समझोगे मेरे घर में टोटल सौ खटमल हैं, कोई बात नहीं, मैं अब ये सौ खटमल कल तक ख़त्म हो जाएंगे, ये नहीं पता भाई जब कल तक सौ खटमल ख़त्म होंगे तो एक लाख पैदा हो चुके होंगे। आप सौ को मार के खुश हो रहे हो, उसका खटमल घर में पैदा हो जाए पूरे घर को आग लगा दो बस <laughs> और कोई तरीका नहीं। सबको घर से बाहर निकालो, आग लगा दो।
वो कर नहीं सकते।
काफी देर जब आग लगी रहेगी उसके बाद फिर दोबारा डिसेंबर और ये सब कुछ कराओ तो शायद कुछ बख्शिश हो जाए, वरना नहीं खटमल खत्म होता भाई। या वो तमाम चीज़ें ही घर से निकाल दो जिसमें खटमल कारपेट है या इस तरह की चीज़ें।
और ख़ुद भी घर से निकल जाओ, क्योंकि <laughs> आपकी जेबों में गए हुए होंगे, आपके पता नहीं कहाँ कहाँ घुसे हुए होते हैं ये खटमल।
खटमल वही छोटा सा है, कॉकरोच तो कहाँ ही जब वो में जाएगा, छोटा सा होता है वो,
तो बिल्कुल यही हाल दिल की ख्वाहिशात। आपने एक ख्वाहिश पूरी की, आपका ख्याल था कि मेरा प्लान है कि मैं सन 2023 तक दो साल के अंदर अंदर मेरी ये ख्वाहिशात हैं, मैं ऐसा करता हूँ ये भी ये भी हो जाएगी, मेरी जॉब यहाँ तक हो जाएगी, मेरी सेहत ऐसी हो जाएगी, मैं यूँ हो जाऊँगा, मैं यूँ हो जाऊँगा, ये मेरे पास पैसा इतना आ जाएगा और ये हो जाएगा और ये हो जाएगा, उसके बाद मैं हंसी खुशी सुकून से ज़िंदगी गुजारूंगा। उसके बाद मैं हंसी खुशी सुकून से <laughs> बोलो,
पता किसको है?
जब 2023 आएगा ना तो आपकी ख्वाहिशात अगर 10 थी तो वो 10,000 बन चुकी होंगी।
बढ़ जाएगी। बिल्कुल, बहुत सही है बात।
बल्कि जो ख्वाहिश आपकी पूरी होगी ना उसमें भी मज़ा ख़त्म हो जाएगा।
<clears throat>
हम्म।
देखो बच्चे को जब आप खिलौने पकड़ाते हो बड़ा खुश होता है, ये खिलौना चाहिए, ये खिलौना चाहिए, कहता है ना ऐसे। जैसे ही आपने खिलौना पकड़ाया थोड़ी देर खेलने के बाद उसका दिल चाहता है इसको उठा के मैं खिड़की से बाहर फेंक दूं। ये अल्लाह बताते हैं तुम्हारी असल नेचर ये है कि जो ख्वाहिश पूरी भी होगी ना उसमें लज्जत फिर क्या हो जाएगी, ख़त्म, उसमें लज्जत नहीं रहेगी। फिर दिल चाहेगा और अपने नफ्स को मैं कैसे खुश करूं और कैसे खुश करूं, और नतीजा ये निकलेगा कि जैसे जैसे टाइम गुजरेगा जो ख्वाहिशात पूरी भी हुई हैं वो भी आहिस्ता आहिस्ता छिनना शुरू हो जाएंगी। क्योंकि बुढ़ापा एक हकीकत है, एक वक्त इंसान का उरूज होता है, उसके बाद ज़वाल। नबी ने फरमाया हक़्क़ुन अलल्लाहि अल्ला यर्तफ़िअ शैउन इल्ला वज़अहू, अल्लाह ने अपने ऊपर लाजिम कर लिया है कि जो भी चीज़ ऊपर जाती है अल्लाह उसको नीचे भी लाते हैं। ऊपर सिर्फ अल्लाह की ज़ात है, हर चीज़ को ज़वाल है।
बिल्कुल।
शोहरत को भी ज़वाल होता है, सेहत को भी ज़वाल होता है, दौलत को भी ज़वाल होता है, खुशियों को भी ज़वाल होता है, हर चीज़ में ज़वाल है।
बिल्कुल।
हम्म, राइट।
<clears throat> हाँ जी, तो सबसे पहले वो बात करते हैं जो एक जायज़ बात है कि ख्वा- ख्वाहिश वाली जो बात है ना कि अभी हमारी जो ख्वाहिश है आपके सपोज़ बंदा <clears throat> जैसे गवर्नमेंट ही ले लो, पाँच साल के लिए अपने प्लान बनाती है कि पाँच साल में हम ये करेंगे वो करेंगे।
हम्म।
वैसे ही इंसान अपने प्लान बनाता है कि यार अगले साल तक मुझे ये कर लेना है, अगले साल के एंड तक मुझे ये चीज़ ले लेनी है, ये करना है, वो करना है, घर लेना है, गाड़ी लेनी है, मक्का है, बहुत सारी चीज़ें होती हैं। बट जब तक बंदा चलता रहता है ना तो उसकी ख्वाहिशें बढ़ती रहती हैं, फिर ये भी चाहिए वो भी चाहिए, ये भी ज़रूरी है वो भी ज़रूरी।
हम्म।
आज के टाइम में सबसे परफेक्ट बंदा वही है जो अपनी ख्वाहिशों को काबू कर सके।
वो बहुत परफेक्ट बंदा है और बहुत सुखी बंदा है।
हम्म।
क्योंकि अगर देखो, अगर आपका बहुत ज़रूरी कोई चीज़ है ना, अगर आप तो वो ले रहे हो तो समझ आता है। अगर ज़रूरत, सपोज एक एग्जांपल देता हूँ मैं, आपने गाड़ी ले ली, आपको इतनी ज़रूरत नहीं है और आपने गाड़ी ले ली, अब उस गाड़ी के ऊपर जो खर्चे हैं ना वो ही आपकी ऐसे कर देंगे।
हम्म।
गाड़ी की सर्विस, गाड़ी को ये ख़राब हो गया, वो हो गया, किसी ने टक्कर मार दी, ये वो, तो दुनिया भर के खर्चे आ जाते हैं उस चीज़ के ऊपर। जितना हो सके उसे इग्नोर करो। अगर हद से ज़्यादा लगता है कि यार अब तो हद से ज़्यादा है, अब तो लेनी चाहिए यार, बहुत नीड है, तो जाके वो चीज़ लो।
हम्म।
अदरवाइज़ तो आप लेते ही रहोगे, लेते ही रहोगे, लेते ही रहोगे, वो ख़त्म ही नहीं होगा लेना।
हम्म हम्म।
इवन जैसे आपके पास पैसा ज़्यादा आ गया तो वो ख्वाहिशें और बढ़ जाएंगी, ये भी चाहिए, वो भी चाहिए, इस ब्रांड का चाहिए, उस ब्रांड। एक तो हमें हमें इसने मार लिया, ब्रांड ने, दिखावे ने, कि अगर वो इसका पहन रहा है तो उसका पहने, मैंने ब्रांडेड कपड़े पहने तो ये इस उसने पहने तो मैं उससे और अच्छा पहनूंगा, और अच्छा पहनूंगा। दिखावे ने हमें मार दिया।
कंपटीशन ने मार दिया है आजकल की कि हर कोई एक दूसरे से कंपटीशन रख रहा होता है, सोचता है कि मैं इससे ऊपर जाऊं, वो आगे वाला सोचता है मैं इससे ऊपर जाऊं, फिर ये चेन बनी रहती है ऊपर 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 ऊपर।
बिल्कुल
लेकिन ये नहीं पता कि अल्लाह ने जो चीज़ आपको ऊपर पहुंचा देनी है वो एक बार नीचे ज़रूर गिरानी है। मतलब आपको असलियत का पता चलते रहना चाहिए। तो उसका एग्जाम्पल, सबसे बड़ा एग्जाम्पल सुख और दुख है।
बिल्कुल।
जहाँ आपको बहुत ज़्यादा खुशियाँ मिल रही हैं ना, वहाँ पर इंसान खुशियाँ लेके भूल जाता है कि आगे दुख भी आना है, है ना।
<clears throat> बिल्कुल।
और ऐसे ही ऐसे ही होता है कि दुख के बाद भी खुशी आती है।
बिल्कुल।
जब दुख आता है तो तब लोग यही सोचते रहते हैं कि मैं दुखी हूँ, मैं दुखी हूँ, मैं दुखी हूँ, खुशियाँ कब आएंगी।
सुख दुख वैसे भी लाइफ का पार्ट ही है, लगा ही रहता है।
हाँ।
और हालांकि मैं ये नहीं कह रहा कि आप खर्चे करना ही छोड़ दो, अगर बहुत ज़रूरी है तो खर्चे करो, ठीक है।
हाँ।
अगर कुछ खर्चा करने से आपको खुशी मिलती है तो करो, को, को, कोई दिक्कत नहीं है, बट
हाँ। हम्म। लेकिन अपने अंडर में रह कर ना कि जिससे आपको सुकून मिल सकता है कि मैं इतना पूरा कर सकता हूँ, मेरे को इतना फील हो सकता है कि मैं इतनी चीज़ तो मैं एटलीस्ट अपने लिए ले सकता हूँ या अपने परिवार के लिए ले सकता हूँ।
बिल्कुल।
लेकिन उससे आगे भी बढ़ जाना कि आपको आप ले सकते हो, नहीं ले सकते हो, या घर वालों को परेशान कर रहे हो, माँ बाप को परेशान कर रहे हो कि मुझे ये चाहिए ही चाहिए, तो वो चीज़ ज़्यादा सही नहीं रहती।
बिल्कुल।
वो उसके लिए आपको खुद को काबू करना ज़रूरी है कि जो चीज़ मेरे अंडर है मैं ले सकता हूँ या नहीं, वो नहीं लो, और जो ले सकते हो वो लो।
मेन दिखावा ही है यार, सही बता रहा हूँ मैं, बस मैं लेके दुनिया को दिखाना है, मैं ये ले सकता हूँ, मैं वो कर सकता हूँ।
हम्म।
जो बंदा दिखावे से पाक हो, हो गया ना, दूर हो गया, उसकी ज़िंदगी एकदम सुखी है और टेंशन नहीं है उसको। उसे पता है मैंने इतना कमाना है और इतना मैंने खाना पीना है, मेरे को इतनी टेंशन नहीं है, बस ख़त्म।
हम्म। सही बात।
सिंपल लाइफ जियो और हाई थिंकिंग रखो
हम्म। हाँ, मतलब वही बात हो गई ना, खटमल वाला एग्जाम्पल <laughs> ख्वाहिशों के ऊपर ही था ये एक्चुअली, कि आप अगर एक ख्वाहिश अगर आप पूरी कर लेते हो तो दस ख्वाहिशें आपके मन में ऑलरेडी वो सेट होके रह रह जाती हैं कि इसके बाद ये दस ख्वाहिशें हैं मेरी।
और खटमल से बचो। हाँ। बिल्कुल। बिल्कुल।
जिस तरह से खटमल छोड़ जाता है अपने काफ़ी सारे बच्चे।
प्रोडक्शन रेट ना वो कम नहीं होता, वो बढ़ता रहता बढ़ता रहता है।
हम्म, तो चलते हैं गाइस, HKD mufti tariq masood channel को आप कर दीजिएगा सब्सक्राइब, साथ ही हमारे चैनल को भी सब्सक्राइब करें। अगर वीडियो अच्छा लगे तो लाइक कीजिए, कमेंट्स कीजिए और शेयर कीजिए।
लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और, और सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए।
हाँ, मिलते हैं आपसे अगली वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफ़िज़।
अल्लाह हाफिज़।